बेस्मार्टवाच इस अंडर 5,000 रुपीस देखो रिसेटली मैंने 3,000 की डेडिकेटट स्मार्टवाच के उपर वीडियो अप्लोड की है अगर आपका वजट 3,000 रुपीया तो आपको यह वली वीडियो चेक करनी चाहिए और आज किस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे बेस्मार्टवाच जो कि हमें 5,000 के विजट के अंदर मिल जाती है देखो रिसेटली सभी ब्रैंड्स के एकदमी नई स्मार्टवाच जो कि हमें 5,000 के विजट के अंदर मिल जाती है इनके अंदर आपको AMOLED डिस्प्ले, GPS और Bluetooth कॉलिंग जैसे फीचर्स मिल जाती है और एक और चीज अचाहिए आपको round dial में, smartwatch चाहिए और या फिर square dial में हर एक design की smartwatch आपको आज की इस एक ही वीडियो के अंदर बता दूँगा तो अपने वीडियो के सबसे पहले smartwatch है बोट की, बोट एनिगमा X500 stainless steel का इसका design है, यह smartwatch अभी recently launch हुई है, बहुत ही durable smartwatch है, एकदम ही luxury design है इसका 4300 रुपीज़ का current price है, 300 image की बैटरी का पैस्टी मिल जाती है, साथ दिन का बैटरी बैटरी बैकप हो गया, धाई गंटे के अंदर smartwatch फुल चार्ज हो जाती है 600 से भी जादा निट्स की brightness मिल जाती है, हमें इसकी डिस्प्ले के अंदर 1.43 इंचिस के AMOLED डिस्प्ले आराउंड शेप में, 466 x 466 pixels stainless steel के straps, metal की body, bluetooth calling वाली smartwatch है IP68 rating, इसके अंदर आपको सारे features मिल जाते हैं, heart rate monitoring, sputo monitor, step sleep and female health tracking जैसे सारे features उसके बाद breathing exercises, 100 से भी जादा इसके अंदर आपको sports modes मिल जाते हैं, and 100 से भी जादा watch faces, and calling की बाद करने तो dial कर सकते हो, and अपनी calls को receive कर सकते हो, अब smartwatch से ही, बढ़िया smartwatch है, go for it, इसका जो best while link का वो आपको description box में मिल जाएगा, अगली smartwatch आजाती है, cult sport की, cult sport ASX, luxe edition, 3000 रुपिस का करन पाइस है, 7 दिन का battery backup आपको मिल जाएगा, normal usage पे, and 2-3 दिन का always on display को on करने पे, दो खंटे का इंदर smartwatch full charge हो जाती है, 1.96 इंचिस की AMOLED always on display मिल जाएगी आपको, square shape वाली smartwatch है, 466 by 466 pixels, silicon के strap metal की body, Bluetooth version 5.3 दिया गया, एकदमी latest Bluetooth version आपको connectivity के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, Bluetooth calling वाले smartwatch है, एक functional button मिल जाता है, आपको crown, heart rate monitoring, SPO2 monitor step के साथी, sleep and calories वगरा सब कुछ आप track कर सकते हो, 113 इसके इंदर आपको sports modes मिल जाती है, 200 से भी ज्यादा watch faces, automatic sport detection को smartwatch support करती है, वन single tap pairing के साथ ही आपको quick reply जैसे functions मिल जाती है, voice assistant का भी feature आपको इसके अंदर दिया गया, काफी बड़िया smartwatch है, go for it, इसका भी जो best file link आपको description box में मिल जाएगा, Now this is nothing watch pro, nothing की एक दमी latest smartwatch आप बहुती बड़िया design है, इसके अंदर आपको inbuilt GPS भी मिल जाएगा, GPS के साथ आपकी जो भी activities है ना, उसकी accuracy काफी जादा बढ़ जाती है, और आपको अपना phone carry करने की भी जरूरत नहीं रहती, और बागी दूसरी जो smartwatches आपको GPS के साथ मिलती है ना, उनके लिए आपको phone चाहिए to track your location, बड़ इसके साथ ऐसा नहीं है, 4400 रुपीज इसका प्राइज है, 340 mAh के बैटरी के बैस्टी मिल जाती है, बैटरी लाइफ के अगर बाग करें, 13 इनका बैटरी बैकप आपको smartwatch के अंदर मिल जाएगा, धाइगन टेके अंदर smartwatch फोल चार्ज हो जाती है, 600 से भी जादा निट्स की brightness मिल जाएगा आपको डिस्प्ले में, 1.96 इंचिस की AMOLED Always On Display, Squashay वाली smartwatch है, 410 x 502 pixels, 58 Hz का refresh rate दिया गया है, 60 Hz से थोड़ा कम, सिलिकॉन के स्टैब, Body Material, Metal का, Bluetooth का एकदर में लेटेस्ट वाजन है, 5.3, Bluetooth कॉलिंग वाली smartwatch IP68 रेटिंग, सिंगल बटन दिया गया साइट पर हार्ट्रेट मोनिटिंग, SP2 मोनिटर स्टैब के साथी sleep and stress मोनिटिंग को smartwatch सपोर्ट करती है, breathing exercises के साथ 110 से भी जादा इसके अंदर आपको sports modes मिल जाते हैं and multiple watch faces को smartwatch सपोर्ट करती है, रेज टूब एक फीचर हो गया, camera control, voice assistant, ये सारे features आपको smartwatch के अंदर मिल जाएंगे, बढ़िया smartwatch है, एकदम ही different सी smartwatch है, जरूर consider करो इसे अब, best filing description box में है, अगली smartwatch है, firebolt diamond, ये smartwatch एकदम ही नहीं है, अभी October में launch हुई है, रेसेंटली, 5000 रोपिस का current price है, 260 mH की battery capacity मिल जाती है, battery life 4 दिन की है, from 0 to 100%, इसकी जो battery है ना, वो 3 घंटे के अंदर चार्ज हो जाएगी, 600 nits की brightness, 1.43 इंचिस के AMOLED always on display, round shape वाली smartwatch है, 466 x 466 pixels, stainless steel के staff मिल जाएंगे आपको, body material metal का है, Bluetooth calling वाली smartwatch IP67 rating, तीन बटन आपको एक side पे मिल जाते हैं, आपको smartwatch की, SPO2 monitor के साथी आप sleep tracking कर सकते हो, 300 इसके अंदर आपको sports modes मिल जाती है, इस smartwatch के अंदर आपको inbuilt storage मिल जाती है, 4GB की, voice assistant के साथी TWS connection को smartwatch support करती है, 110 इसके अंदर आपको inbuilt watch faces की support मिल जाती है, after that inbuilt games होगी, calculator होगी, music के साथी camera control होगा, dial and receive calls होगे, ये सारे features तो आपको इसके अंदर मिली जाती है, काफी बड़ी हा rating वाली smartwatch है, fireball की smartwatch है, go for it. Now this is Amazfit Pop 3S, देखो simple चीज़ है कि ये जो smartwatch है ये Amazfit की इस budget की सबसे बहतरीन smartwatch है, चारह जार उपेस का current prize हो गया, 300 mH की battery capacity मिल जाती है, 12 दिन का battery backup, 2 घंटे के अंदर smartwatch full charge हो जाती है, 600 nits की brightness, 1.96 inches की AMOLED always on display, rectangular shape वाली smartwatch है, 410 x 502 pixels, 2.5D curve glass, silicon के strap, body material metal का है, Bluetooth version 5.2 दिया गया, Bluetooth calling वाली smartwatch है IP68 rating, इसके अंदर आपको एक single button मिल जाता है, side पे, multi function button, heart rate monitoring, SPO to monitor step के साथ ही sleep tracking हो जाती है, breathe training होगी, 100 इसके अंदर आपको sports modes मिल जाती है, 100 से भी जादा इसके अंदर आपको watch faces की support मिल जाएगी, after that, raise to wake feature होगा, AI voice assistant होगया, music के साथी camera control कर सकते हो, weather updates, and आप अपनी calls को make कर सकते हो, और उन्हें आप answer भी कर सकते हो, बहुती good looking smartwatch है, perfect smartwatch है, 4000K recording, go for it, and जो मेरे recording इस परेट की सबसे best smartwatch है, that is Firebolt Invincible Plus, 4500 रुपीज़ का current price है, 380 mh की battery का best ही मिल जाती है, इसका जो battery backup है वो थोड़ा कम है, 2-3 दिन का battery backup आपको normal usage पे मिल जाएगा, Bluetooth calling on करने पे एक दिन का battery backup smartwatch easily दे देती है, दो घंडे के अंदर फुल चार्ज हो जाती है, 600 nits की brightness 60 Hz का refresh rate है, 1.43 इंचिस की AMOLED always on display, round shape वाली smartwatch है, 460 by 460 pixels, 2.5D full lamination curve displays की, stainless steel के strap, additional आपको watch के साथ silicone के straps से भी मिल जाते हैं, metal की body, Bluetooth calling वाली smartwatch है, IP67 rating, single rotating button आपको मिल जाएगा smartwatch की साइट पे, heart rate monitoring, SPO2 monitor, blood pressure monitoring, sports modes को check करें, तो 300 से भी जादा इसके अंदर आपको sports modes मिल जाते हैं, 110 से भी जादा built-in watch faces, TWS connection, charge EV music storage, built-in mic and speakers, AI voice assistant, receive notifications, messages and calls को आप receive कर सकते हो, dial भी कर सकते हो, और उपर से इस smartwatch के अंदर आपको 5 inbuilt games भी मिल जाती है, totally value for money smartwatch है, दिगर simple जीज़ा के, जो भी features आपको एक 5000 वाली smartwatch के अंदर maximum मिल सकते हैं, वो सारे आपको इस smartwatch के अंदर दे रखे हैं, आखे मन करके आप इस smartwatch को buy कर सकते हो, best spelling description box में आए, go for it, तो या दिज़ादी best smartwatch is under 5000 रुपीज in 2023, देखो आपने सिरफ एक चीज़ करने के आपको इन में से जो भी smartwatch बढ़िये रखती है न, just go with that option, सभी के best spelling साब को description box में मिल जाएंगे, और इन केस अगर आपकी फिर भी कोई भी query है तो please उसे आप comment section में mention कर दे, that's all for this video guys, thank you for watching the video, peace out